शैतान आया और आदम और हव्वा से बात की। उनके शब्द आध्यात्मिक बीज थे। आदम और हव्वा ने शैतान के वचनों बीजों को अपने हृदयों में आने दिया और वे बीज अपनी तरह के अनुसार उत्पन्न होने लगे। जब आदम और हव्वा ने शैतान के शब्दों को अपने दिलों में स्वीकार किया तो वे शैतान के बीज से पैदा हुए। भ्रष्ट इच्छाओं और विश्वासों, प्रभु यीशु के नाम पर मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम उखाड़कर समुद्र में रोप दिए जाओ। हमें अपने हृदय में परमेश्वर के वचन को विकसित करना चाहिए ताकि हम पहचान सकें कि आत्मा जो कहती है वो बाइबल से मेल खाती है और कब नहीं। परमेश्वर के वचन हमें पवित्र आत्मा द्वारा मार्गदर्शन सुनने की क्षमता भी प्रदान करते हैं। जीवन का पथ द्वारा लिखित अर्ल डैंक्स। परिचय। परमेश्वर हमें बताता है कि दो मानवताएँ हैं। एक मानवता मृत्यु और अनंत विनाश में समाप्त होगी। दूसरी मानवता अनंत जीवन में समाप्त होगी। जीवन में प्रवेश करने के लिए हमें अनंत जीवन की मानवता का सदस्य बनना चाहिए। प्रथम कुरिन्थियों पंद्रह पद्य बाईस में पौलुस ने लिखा, आदम में सभी मरते हैं, वैसे ही मसीह में सभी जीवित किए जाएँगे। ये पद पौलुस के कहने का तरीका है कि आदम से पैदा हुई मानवता के सदस्य मर जाएँगे और मसीह से पैदा हुई मानवता के सदस्य जीवित किए जाएँगे। यीशु ने भी दो मानवताओं के बारे में बात की। जब उन्होंने गेहूँ और जंगली पौधों के दृष्टांत की व्याख्या की तो उन्होंने कहा, अच्छा बीज राज्य के पुत्रों का प्रतिनिधित्व करता है। जंगली पौधे दुष्ट के पुत्र हैं। मत्ती अध्याय तेरह पद्य अड़तीस। यीशु ने कहा कि शैतान के बीज से पैदा हुई मानवता और परमेश्वर के बीज से पैदा हुई मानवता है। आदम से पैदा हुई मानवता की तरह शैतान के बीज से पैदा हुई मानवता मर जाएगी। परमेश्वर के बीज से पैदा हुई मानवता जीवित रहेगी। आदम में और मसीह में सांस्कृतिक संकेत हैं। बाइबल इस तरह के संकेतों का उपयोग करती है। जब हम संकेतों को नहीं पहचानते और नहीं देखते कि वे किस बारे में हैं, तो हम ये समझने में विफल हो जाते हैं कि बाइबल क्या कहती है। बाइबल कहती है कि जीवन में प्रवेश करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, इसमें संकेत भी शामिल हैं। अगर हम उन्हें नहीं देखते और नहीं समझते तो हम जीवन में प्रवेश नहीं करने का जोखिम उठाते हैं। हमें इन बातों को समझने के लिए अपनी समझ पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। हमें परमेश्वर के कवच को पहनना चाहिए और परमेश्वर से सत्य की आत्मा को भेजने के लिए कहना चाहिए ताकि वो हमें उनके सत्य में मार्गदर्शन कर सके। पिता, हम आपके कवच के लिए यीशु के नाम पर आपको धन्यवाद देते हैं और आपके कवच को पहनते हैं सत्य, धार्मिकता, शांति का सुसमाचार, विश्वास, उद्धार और आपकी आत्मा की तलवार। पिता, हम यीशु के नाम पर आपको धन्यवाद देते हैं कि आप हमें सभी सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए अपनी सत्य की आत्मा को भेजते हैं। हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप हमें इस पुस्तक में लिखी गई सभी बातों के सत्य में मार्गदर्शन करने के लिए अपनी सत्य की आत्मा को भेजें।
अध्याय एक एडम में। भगवान ने मानवता के शरीर के पहले दो सदस्यों सिर को बनाया। वे उस पर उसके वचन, मार्गदर्शन और प्रावधान पर भरोसा करने और उसका अनुसरण करने के लिए थे। उन्होंने उन्हें गुणा करने के लिए कहा मानवता के शरीर में अधिक सदस्यों को जोड़ने के लिए। उनके बच्चे अपने स्वभाव को विरासत में लेंगे और उनके जैसे होंगे। परमेश्वर ने वंश उत्पन्न करने के लिए पौधों, जानवरों और मनुष्य के लिए प्रक्रिया की स्थापना की। वे आगे बीज है कि उनके स्वभाव के साथ दूसरों में विकसित होगा लाने के लिए थे। और भगवान ने कहा, पृथ्वी वनस्पति अंकुरित करते हैं, बीज उपज पौधों और फल के पेड़ जो उनके बीज में असर, अपनी तरह के अनुसार प्रत्येक। उत्पत्ति अध्याय एक पद्य ग्यारह। जब परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया तो उसने उसे परमेश्वर की समानता में बनाया। परमेश्वर ने उन्हें नर और मादा बनाया और उन्होंने उन्हें आशीर्वाद दिया और उन्हें मनुष्य, हिब्रू एडम नाम दिया। जब आदम 130 साल जीवित रहा था तो उसने अपनी छवि के बाद अपनी समानता में एक बेटे को जन्म दिया और उसका नाम सेठ रखा। उत्पत्ति अध्याय पाँच पद्य एक से थ्री। इसलिए भगवान ने आदम को मानवता का प्रमुख बनाया। आदम से पैदा हुई सारी मानवता आदम में पैदा हुई है और उनके भीतर आदम का स्वभाव है। शैतान आया और आदम और हव्वा से बात की। उनके शब्द आध्यात्मिक बीज थे। आदम और हव्वा ने शैतान के वचनों बीजों को अपने हृदयों में आने दिया और वे बीज अपनी तरह के अनुसार उत्पन्न होने लगे। जब आदम और हव्वा ने शैतान के शब्दों को अपने दिलों में स्वीकार किया तो वे शैतान के बीज से पैदा हुए। क्योंकि आदम मानवता का मुखिया है, आदम से पैदा हुई सारी मानवता शैतान के बीच से पैदा हुई है। शैतान ने आदम और हव्वा को फल खाने से कहीं अधिक करने के लिए लुभाया। उसने उन्हें अपनी प्रकृति में निम्नलिखित आध्यात्मिक विशेषताओं को जोड़ने के लिए लुभाया। अविश्वास भगवान। उन पर भगवान के अधिकार को अस्वीकार करें। ईश्वर के प्रति समर्पण के जीवन को अस्वीकार करें। भगवान के प्रावधान को अस्वीकार करें और खुद पर भरोसा करें। धारणा, समझ और समझ। मार्गदर्शन। कैसे समझें और समझें। सत्य, असत्य, अच्छाई, बुराई, संभव, असंभव, विश्वसनीय, आवश्यक, गैर आवश्यक क्या है? उन्हें क्या होना चाहिए? इच्छा करना, विश्वास करना, सोचना, कहना और करना। कैसे, कब और क्यों उन्हें बोलना चाहिए, कार्य करना चाहिए, जाना चाहिए। उन्हें अपनी जरूरतों और इच्छाओं को पूरा करने के लिए क्या चाहिए? उन्हें अपनी जरूरतों और इच्छाओं को पूरा करने का प्रयास कैसे और कब करना चाहिए? वे जो हैं उसके परिणाम इच्छा, विश्वास, सोचना, कहना और करना। आध्यात्मिक विकास, परिपक्वता और पूर्णता से अधिक आराम और आराम की इच्छा।
आदम और हव्वा शैतान के प्रलोभन के आगे झुक गए और शैतान का स्वभाव उनके स्वभाव का हिस्सा बन गया। आदम और हव्वा शैतान के वंश से पैदा हुए थे और अब उनके सभी वंशज शैतान के वंश से पैदा हुए हैं। हम सब आदम में पैदा हुए हैं। हम सभी आदम में मरेंगे जब तक कि हम आदम से पैदा हुई मानवता से बच नहीं जाते और मसीह में जीवन में प्रवेश नहीं करते। अध्याय दो मसीह में और मसीह के शरीर में। मसीह में लगभग 2000 साल पहले परमेश्वर ने एक नई मानवता बनाई। परमेश्वर ने एक स्त्री मरियम से बात की। उसने उसके वचन बीज ग्रहण किए। वो बीज उसके गर्भ में गर्भाधान हुआ और एक नई मानवता का पहला सदस्य परमेश्वर के बीज से पैदा हुआ। यीशु नई मानवता का मुखिया है और परमेश्वर के बीच से पैदा हुए सभी लोग मसीह में हैं। यदि कोई मसीह में है तो वो एक नई सृष्टि है। दूसरा कुरिन्थियों अध्याय पांच पद्य सत्रह। तुमने नई मानवता अंथ्रोपो पहन ली है, जिसे परमेश्वर ने सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में परमेश्वर की समानता के अनुसार बनाया है। इफिसियों अध्याय चार पद्य चौबीस और कुलुसियों अध्याय तीन पद्य दस। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य बाईस में पौलुस ने एडम शब्द का उपयोग मानवता के शरीर को संदर्भित करने के लिए किया, जिसका मुखिया आदम है। इसी तरह पौल ने मसीह शब्द का इस्तेमाल मानवता के शरीर को संदर्भित करने के लिए किया, जिसका मसीह मुखिया है। एक आदमी एडम के द्वारा मृत्यु आई और एक आदमी मसीह के द्वारा मृतकों का पुनरुत्थान हुआ। आदम में सभी मरते हैं, इसलिए मसीह में भी सभी को जीवित किया जाएगा। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य इक्कीस और बाईस। मसीह का शरीर। मसीह का शरीर एक और संकेत है जिसका उपयोग पौल मानवता के शरीर को संदर्भित करने के लिए करता है, जिसका मसीह मुखिया है। लोगों का एक समूह उन लोगों का समूह है जो एक साथ हैं या जो किसी तरह से जुड़े हुए हैं। शरीर ग्रीक शब्द सोमा है, जिसका उपयोग कई लोगों के लिए किया जाता है जो एक समाज या परिवार में एकजुट होते हैं। सेनेका ने कहा, राज्य सम्राट का शरीर है, जो राज्य की आत्मा या मुखिया है। शरीर का उपयोग समूह में व्यक्तियों की एकता और अन्योन्याश्रितता पर जोर देने के लिए किया जाता है, क्योंकि जैसे एक देह में बहुत से अंग होते हैं और सब अंगों का एक ही काम नहीं होता, वैसे ही हम भी बहुत से होकर मसीह में एक देह होकर एक दूसरे के अंग हैं। रोमियो अध्याय बारह पद्य चार और पांच। प्रेम में सत्य बोलते हुए हमें हर बात में उसमें बढ़ते जाना है जो सिर है, अर्थात मसीह में, जिससे सारी देह हर एक जोड़ से जो उसे सुसज्जित करता है, जुड़कर और एक साथ मिलकर जब हर एक अंग ठीक से काम करता है तो देह को बढ़ाता है ताकि वो प्रेम में अपने आप को विकसित करे। इफिसियों अध्याय चार पद्य पंद्रह और सोलह। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय बारह पद्य बारह से बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस। पौलुस ने मसीह की देह के बारे में लिखा और मसीह में लोगों की एकता पर जोर दिया।
क्योंकि जैसे देह एक है और उसके बहुत से अंग हैं, और देह के सब अंग बहुत होने पर भी एक देह है, वैसे ही मसीह भी है। क्योंकि हम सब एक ही आत्मा के द्वारा एक शरीर में बपतिस्मा लिए गए यहूदी या यूनानी, दास या स्वतंत्र और सभी को एक ही आत्मा पिलाई गई। फिर पौलुस ने मसीह के शरीर की तुलना एक भौतिक शरीर से की ताकि मसीह के शरीर में प्रत्येक व्यक्ति की अन्योन्याश्रितता और आवश्यक योगदान पर जोर दिया जा सके। क्योंकि शरीर एक अंग से नहीं बल्कि कई अंगों से बना है। यदि पैर कहे, क्योंकि मैं हाथ नहीं हूँ, इसलिए मैं शरीर का अंग नहीं हूँ, तो इससे वो शरीर का अंग कम नहीं हो जाता। और यदि कान कहे, क्योंकि मैं आँख नहीं हूँ, इसलिए मैं शरीर का अंग नहीं हूँ, तो इससे वो शरीर का अंग कम नहीं हो जाता। यदि पूरा शरीर आँख होता तो सुनने की इंद्रिय कहाँ होती? यदि पूरा शरीर कान होता तो सूंघने की इंद्रिय कहाँ होती? लेकिन जैसा कि है, परमेश्वर ने शरीर में अंगों को उनमें से प्रत्येक को जैसा उसने चुना व्यवस्थित किया। यदि सभी एक ही अंग होते तो शरीर कहाँ होता? जैसा कि है, अंग तो कई हैं, फिर भी शरीर एक है। पौलुस ने उन व्यक्तियों की एकता और अन्योन्याश्रितता के बारे में अपना निर्देश पूरा किया जो लोगों का वो समूह है जिसका मुखिया मसीह है। उसने ये दिखाते हुए अपना काम पूरा किया कि जिस तरह एक भौतिक शरीर में पैर, आँख और कान जैसे कार्यात्मक अंग होते हैं, उसी तरह मसीह के शरीर में प्रेरित, भविष्यद्वक्ता और शिक्षक होते हैं। अब तुम मसीह के शरीर हो और व्यक्तिगत रूप से उसके अंग हो। और परमेश्वर ने कलीसिया में पहले प्रेरित, दूसरे भविष्यद्वक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर चमत्कार, फिर चंगाई, सहायता, प्रशासन और विभिन्न प्रकार की भाषाओं के वरदान नियुक्त किए हैं। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय 12 पद्य 12 से 20, 27 और 28। अध्याय तीन मानवता की प्रकृति। हम आदम के बीज से पैदा हुई मानवता का हिस्सा हैं। दुर्भाग्य से आदम के बीज से पैदा हुई मानवता भी हमारा हिस्सा है। भगवान ने जीवित चीजों को बीज पैदा करने की आज्ञा दी जो जीवित चीज की प्रकृति के साथ वंशज पैदा करेंगे। और परमेश्वर ने कहा, पृथ्वी से वनस्पति, बीज देने वाले पौधे और फल देने वाले वृक्ष जिनमें बीज हो अपनी अपनी जाति के अनुसार उगे। उत्पत्ति अध्याय एक पद्य ग्यारह। जब आदम और हव्वा शैतान के प्रलोभन में आ गए तो शैतान की प्रकृति उनकी प्रकृति का हिस्सा बन गई। बीजों के बारे में परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार आदम की भ्रष्ट प्रकृति आदम से पैदा हुई सारी मानवता में चली गई। आदम के पाप के कारण बीज कानून ने सारी मानवता को पापी बना दिया और सभी मृत्यु के अधीन हो गए। आदम की प्रकृति हमारा हिस्सा बन जाती है, हमारे पास कहने के लिए कुछ नहीं है और हम इसे रोक नहीं सकते। परमेश्वर ने अपने आदेश का उद्देश्य बीजों के माध्यम से जीवन को कायम रखना था, लेकिन भ्रष्ट प्रकृति ने पाप, मृत्यु और बंधन को कायम रखने के लिए आदेश के माध्यम से काम किया। मृत्यु सभी मनुष्यों पर आए, किसी ऐसे काम की सजा के रूप में नहीं जो उन्होंने किया था, बल्कि इसलिए क्योंकि वे आदम के भ्रष्ट स्वभाव के साथ पैदा हुए थे जो पाप और मृत्यु उत्पन्न करता है।
बीजों के बारे में परमेश्वर की आज्ञा के परिणामस्वरूप मानवता का भ्रष्ट स्वभाव मानवता का एक अटूट हिस्सा है। पौलुस ने इस संबंध को देखा और मानवता और उसके स्वभाव को संदर्भित करने के लिए मानवता का इस्तेमाल किया। उसने ऐसा तब किया जब उसने इफिसियों और कुलुसियों में मानवता के भ्रष्ट स्वभाव को संबोधित किया। जीवन के पिछले तरीके के बारे में आपको पुरानी मानवता अंथ्रोपो को उतार देना चाहिए, जिसे उसकी छलपूर्ण इच्छाएँ भ्रष्ट कर रही हैं। इफिसियों अध्याय चार पद्य बाईस। एक दूसरे से झूठ मत बोलो क्योंकि तुमने पुरानी मानवता अंथ्रोपो को उसके कार्यों सहित उतार दिया है। कुलुसियों अध्याय तीन पद्य नौ। अंथ्रोपो का उपयोग मनुष्य, मानव जाति या मानवता के अर्थ में किया जाता है। पौलुस ने आदम और उसके स्वभाव से पैदा हुई मानवता को संदर्भित करने के लिए पुरानी मानवता का उपयोग किया। पौलुस ने आत्मा और उसके स्वभाव से पैदा हुई मानवता को संदर्भित करने के लिए नई मानवता का उपयोग किया। हम जानते हैं कि हमारा पुराना मनुष्यत्व, हमारे अंदर पुरानी मानवता का स्वभाव उसके साथ क्रूस पर चढ़ाया गया था ताकि पाप का प्रभुत्व हमारे अंदर पुरानी मानवता के स्वभाव के माध्यम से शरीर पुरानी मानवता के पर समाप्त हो जाए ताकि हम अब पाप के गुलाम न रहें। रोमियो अध्याय छह पद्य छह। तुमने नई मानवता अंथ्रोपो पहन ली है, जिसे परमेश्वर ने सत्य की धार्मिकता और पवित्रता में परमेश्वर की समानता के अनुसार बनाया है। इफिसियों अध्याय चार पद्य चौबीस और कुलुसियों अध्याय तीन पद्य दस। चौथा अध्याय मांस और आत्मा। मांस एक और शब्द है जिसका उपयोग पॉल पुरानी मानवता और उसकी प्रकृति को संदर्भित करने के लिए करता है। यूनाइटेड बाइबल सोसाइटी की handbook on Paul's letter to the Romans में कहा गया है, कभी कभी मांस का उपयोग मानव अस्तित्व को उसकी कमजोरी में वर्णित करने के लिए किया जाता है, जबकि अन्य समय में इसका उपयोग मानव प्रकृति का वर्णन करने के लिए किया जाता है। प्रथम कुरिन्थियों की हैंडबुक कहती है, मांस के लिए हिब्रू शब्द का अर्थ आमतौर पर उसकी कमजोरी के साथ मानव प्रकृति होता है। पॉल ने लिखा, तो फिर भाइयों, हम शरीर के अनुसार जीने के लिए बाध्य नहीं हैं, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार जियोगे तो मर जाओगे, लेकिन यदि तुम आत्मा से शरीर के कामों को मार डालोगे तो जीवित रहोगे। रोमियो अध्याय आठ पद्य बारह और तेरह। यदि हम उनके संकेत को सही ढंग से समझते हैं तो उन्होंने कहा कि हम पुरानी मानवता की प्रकृति के अनुसार जीने के लिए बाध्य नहीं हैं और यदि हम पुरानी मानवता की प्रकृति के अनुसार जीते हैं तो हम मर जाएँगे। यदि हम पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन और सामर्थ्य से आदम से जन्मी मानवता के शरीर और उसके स्वभाव के कर्मों को मार डालें तो हम जीवित रहेंगे।
भाइयों, मैं आपसे आध्यात्मिक लोगों के रूप में नहीं, बल्कि मांस के लोगों के रूप में, मसीह में शिशुओं के रूप में बात कर सकता था। मैंने तुम्हें दूध पिलाया, ठोस भोजन नहीं, क्योंकि तुम अभी इसके लिए तैयार नहीं थे। वास्तव में तुम अभी भी तैयार नहीं हो क्योंकि तुम अभी भी शारीरिक हो। जब तुम्हारे बीच ईर्ष्या और झगड़ा है तो क्या तुम शारीरिक नहीं हो और अविश्वासियों की तरह नहीं रहते? जब कोई कहता है, मैं पौलुस के साथ हूँ और दूसरा, मैं अपुलोस के साथ हूँ तो क्या तुम शारीरिक लोग नहीं हो? प्रथम कुरिन्थियों अध्याय तीन पद्य एक से फोर। यदि हम संकेतों का अनुसरण करते हैं। भाइयों, मैं आपसे आत्मा से पैदा हुई मानवता के लोगों के रूप में नहीं, बल्कि आदम से पैदा हुई मानवता के लोगों के रूप में, मसीह में शिशुओं के रूप में बात कर सकता था। वास्तव में तुम अभी भी तैयार नहीं हो क्योंकि तुम अभी भी पुरानी मानवता के स्वभाव वाले लोग हो। चूँकि तुम्हारे बीच ईर्ष्या और झगड़ा है तो क्या तुम अभी भी पुरानी मानवता की प्रकृति वाले लोग नहीं हो और अविश्वासियों की तरह नहीं जी रहे हो? जब भी कोई कहता है, मैं पौलुस के साथ हूँ और दूसरा, मैं अपुलोस के साथ हूँ तो क्या तुम पुरानी मानवता और उसकी प्रकृति के लोग नहीं हो? प्रथम कुरिन्थियों अध्याय तीन पद्य एक से फोर। अब शरीर के काम, पुरानी मानवता और उसकी प्रकृति स्पष्ट है, यौन अनैतिकता, नैतिक अशुद्धता, कामुकता, मूर्तिपूजा, जादू टोना, घृणा, झगड़ा, ईर्ष्या, क्रोध का विस्फोट, स्वार्थी महत्वाकांक्षाएँ, मतभेद, गुटबाजी, ईर्ष्या, नशे में धुत होना और इसी तरह की कोई भी चीज। गलतियों अध्याय पाँच पद्य उन्नीस। आत्मा का उपयोग किसी व्यक्ति के गैर भौतिक भाग का वर्णन करने के लिए किया जाता है जो पवित्र आत्मा से पैदा होता है। अपनी कुछ पिछली पुस्तकों में मैंने शरीर और आत्मा का वर्णन इस प्रकार किया है। जब नया नियम भ्रष्ट इच्छाओं, भ्रष्ट कार्यों और पाप के संबंध में आत्मा की तुलना में शरीर शब्द का उपयोग करता है, तो इसका उपयोग मनुष्य के हृदय के उस हिस्से को संदर्भित करने के लिए किया जाता है जिसने शैतान के भ्रष्ट बीज को अपने अस्तित्व में ले लिया है। यह एक बुरे व्यक्ति के हृदय का दुष्ट खजाना है। ये हृदय का वो हिस्सा है जिसमें भ्रष्ट वृक्ष भ्रष्ट फल लाते हैं। आत्मा शरीर के विपरीत मनुष्य के हृदय का वो हिस्सा है जिसने शैतान के भ्रष्ट बीज को अपने अस्तित्व में स्वीकार नहीं किया है। इसने परमेश्वर के वचन को अपने अस्तित्व में स्वीकार किया है। यह एक अच्छे व्यक्ति के हृदय का अच्छा खजाना है। यह हृदय का वो हिस्सा है जिसमें अच्छे वृक्ष अच्छे फल लाते हैं। इस पुस्तक में मांस और आत्मा के वर्णन में कुछ समान तत्व हैं, लेकिन वे अधिक पूर्ण हैं।
अध्याय पाँच हमारे अंदर काम करने वाली शक्ति।
पौलुस ने कहा कि उसने अपने अंदर एक शक्ति देखी जो उसके मन की शक्ति के विरुद्ध युद्ध कर रही थी और उसे उसके भीतर पाप की शक्ति का बंदी बना रही थी। मेरे अंदर एक शक्ति है जो मेरे मन से युद्ध कर रही है। ये शक्ति मुझे मेरे भीतर पाप की शक्ति का गुलाम बनाती है। रोमियो अध्याय सात पद्य तेईस।
पौलुस ने अपनी गवाही में जो अन्य बातें कहीं, वे हमें ये समझने में मदद करती हैं कि वो किस शक्ति का उल्लेख कर रहा है। पॉल ने कहा, मैं मांस का हूँ, पाप की शक्ति के दास के रूप में बेचा जाता है। रोमियो अध्याय सात पद्य चौदह। पॉल मांस का था, आदम से पैदा हुई मानवता का शरीर। आदम ने खुद को और अपने सभी वंशजों को पाप की शक्ति के दास के रूप में बेच दिया। पौलुस ने यह भी पूछा, कौन मुझे इस मृत्यु के शरीर से छुड़ाएगा? रोमियो अध्याय सात पद्य चौबीस। आदम के माध्यम से उससे पैदा हुई सारी मानवता मृत्यु के अधीन है। मृत्यु का शरीर आदम से पैदा हुई मानवता का शरीर है और मृत्यु के अधीन है। पौलुस ने देखा कि आदम से पैदा हुई मानवता के भ्रष्ट स्वभाव ने उसके भीतर पाप और मृत्यु उत्पन्न की और वो इसे रोकने के लिए शक्तिहीन था। परमेश्वर ने हमें हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा मृत्यु की देह से छुड़ाया है। रोमियो अध्याय सात पद्य पच्चीस। यदि हम मसीह में परमेश्वर के बीच से जन्मे हैं तो जीवन की आत्मा की शक्ति ने हमें मसीह में पाप और मृत्यु की शक्ति से मुक्त कर दिया है। रोमियो अध्याय आठ पद्य एक और दो। पौलुस ने देखा कि परमेश्वर की शक्ति परमेश्वर की आत्मा के द्वारा परमेश्वर के बीच से जन्मे लोगों में कार्य करती है, ताकि वे परमेश्वर की अपेक्षा के अनुसार कार्य करें और उसे प्रसन्न करें। अगर हम आदम से पैदा हुई मानवता की प्रकृति की शक्ति के अनुसार नहीं जीते हैं, लेकिन परमेश्वर की आत्मा के माध्यम से परमेश्वर की शक्ति के अनुसार जीते हैं, तो हम कानून की आवश्यकताओं को पूरा करने में सक्षम हैं। मांस की प्रकृति पुरानी मानवता के अनुसार जीना मृत्यु है, लेकिन ईश्वर की आत्मा की शक्ति के अनुसार जीना जीवन और शांति है। रोमियो अध्याय आठ पद्य चार और छह। मैं उन्हें एक हृदय दूँगा और उनके भीतर एक नई आत्मा डालूँगा। मैं उनके शरीर से पत्थर का हृदय निकालकर उन्हें मांस का हृदय दूँगा, कि वे मेरी विधियों पर चलें, मेरे नियमों को मानें और उनका पालन करें। और वे मेरे लोग ठहरेंगे और मैं उनका परमेश्वर ठहरूँगा। यहेजकेल अध्याय ग्यारह पद्य उन्नीस और बीस। मैं अपना आत्मा तुम्हारे भीतर देकर ऐसा करूँगा कि तुम मेरी विधियों पर चलोगे और मेरे नियमों को मानोगे। यहेजकेल अध्याय छत्तीस पद्य सत्ताईस। परमेश्वर उन सभी चीजों से बहुत अधिक और बहुतायत से करने में सक्षम है जो हम पूछते हैं या सोचते हैं, उस शक्ति के अनुसार जो हम में काम कर रही है। इफिसियों अध्याय तीन पद्य बीस। अध्याय छह मृत्यु की मानवता से बचो। पौलुस ने कहा कि उसके भीतर आदम से पैदा हुई मानवता के भ्रष्ट स्वभाव ने पाप और मृत्यु उत्पन्न की। यीशु ने हमें बताया कि जीवन में प्रवेश करने के लिए हमें उन चीजों को हटा देना चाहिए जो हमें पाप का कारण बनाती हैं। यदि तुम्हारा हाथ या तुम्हारा पैर तुम्हें पाप करने के लिए प्रेरित करता है तो उसे काटकर फेंक दो। तुम्हारे लिए अपंग या लंगड़े होकर जीवन में प्रवेश करना बेहतर है, बजाय इसके कि दो हाथ या दो पैर रहते हुए अनंत आग में डाला जाए। और यदि तुम्हारी आँख तुम्हें पाप करने के लिए प्रेरित करती है तो उसे निकालकर फेंक दो। तुम्हारे लिए एक आँख रहते हुए जीवन में प्रवेश करना बेहतर है, बजाय इसके कि दो आँखें रहते हुए नरक की आग में डाला जाए।
मत्ती अध्याय पाँच पद्य उनतीस और तीस, अध्याय अठारह पद्य आठ और नौ और मरकुस अध्याय नौ पद्य चौवालीस से सैंतालीस। पौलुस ने पुरानी मानवता की पापकारक प्रकृति को दूर करने के लिए यीशु के निर्देशों को लागू किया। यदि आपने वास्तव में उसकी, यीशु की बात सुनी और उसके बारे में निर्देश प्राप्त किए, तो आपने सीखा कि चूँकि यीशु में जो है वो सत्य है, तो जहाँ तक आपके पिछले जीवन के तरीके का सवाल है, आपको पुराने मानवता अंथ्रोपो को उतार फेंकना चाहिए जो आपके पिछले जीवन के तरीके से संबंधित है और जो छलपूर्ण इच्छाओं के कारण भ्रष्ट है। इफिसियों अध्याय चार पद्य इक्कीस और बाईस। इसलिए मौत के लिए डाल नेक्रोस्ते सदस्यों को जो पृथ्वी पर हैं, एडम के शरीर के आध्यात्मिक सदस्य, यौन अनैतिकता, अशुद्धता, वासना, बुरी इच्छा और लालच जो मूर्ति पूजा है। कुलुसियों तीन पाँच। कुलुसियों अध्याय तीन पद्य पाँच। नेक्रोस्ते जीवन या ऊर्जा देने वाली शक्ति से वंचित करना, लाक्षणिक रूप से ऊर्जा देने वाली हर चीज को काट देना, अलग कर देना। एक दूसरे से झूठ मत बोलो। पुरानी मानवता अंथ्रोपो को उसकी प्रथाओं, इच्छाओं, विश्वासों, विचारों, शब्दों और कार्यों के साथ उतारकर अपे कर समेनोई। एक दूसरे से झूठ मत बोलो। कुलुसियों अध्याय तीन पद्य नौ। अपे कर समेनोई खुद से पूरी तरह से उतार देना। अपो जो उतार दिया गया है उससे अलग होने को दर्शाता है। दोहरे उपसर्ग एपो एक त्याग की गहराई पर जोर देते हैं। त्याग पूरी तरह से उतार देना बहुत जोरदार है। निगेल टर्नर क्रिश्चियन वर्ड्स। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय दो पद्य चौदह में पौलुस ने पुरानी मानवता के लोगों को प्राकृतिक लोगों के रूप में वर्णित किया। प्राकृतिक के लिए उन्होंने जिस यूनानी शब्द का इस्तेमाल किया वो है पीचिकोस और इसका अर्थ है इंद्रिय प्रकृति द्वारा नियंत्रित व्यक्ति जो भूख और जुनून के अधीन है, भ्रष्ट इच्छाओं और स्नेह के साथ सामंजस्य रखने वाला व्यक्ति। प्राकृतिक व्यक्ति परमेश्वर की आत्मा की बातों को स्वीकार नहीं करता, क्योंकि वे उसके लिए मूर्खता हैं और वो उन्हें समझने में सक्षम नहीं है क्योंकि वे आध्यात्मिक रूप से समझे जाते हैं। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय दो पद्य चौदह। पौलुस भ्रष्ट स्वभाव के बारे में तीन चीजों का वर्णन करता है जिन्हें हमें बदलने की आवश्यकता है: भ्रष्ट इच्छाएँ, आध्यात्मिक चीजों को समझने, समझने और आध्यात्मिक प्रकृति से काम करने में असमर्थता। भ्रष्ट इच्छाएँ हमें पाप करने, दुनिया में भ्रष्टाचार का कारण बनने, हमें झगड़ने और लड़ने, हमारी प्रार्थनाओं में बाधा डालने और हमारी आत्माओं के खिलाफ युद्ध करने का कारण बनती हैं। भ्रष्ट इच्छा जब गर्भ धारण करती है तो पाप को जन्म देती है और पाप जब ये पूरी तरह से विकसित होता है तो मृत्यु को जन्म देता है। याकूब अध्याय एक पद्य पंद्रह।
परमेश्वर ने हमें अपनी बहुमूल्य और बहुत बड़ी प्रतिज्ञाएँ दी हैं, ताकि उनके द्वारा तुम संसार की भ्रष्ट अभिलाषाओं से छूटकर ईश्वरीय स्वभाव के सहभागी बन सको। दूसरा पतरस अध्याय एक पद्य चार। तुम्हारे बीच झगड़े और लड़ाई का कारण क्या है? क्या वे तुम्हारे भीतर युद्धरत भ्रष्ट अभिलाषाओं से नहीं आते? तुम चाहते हो और तुम्हारे पास नहीं है, इसलिए तुम हत्या करते हो। तुम लालच करते हो और प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए तुम लड़ते और झगड़ते हो। जो तुम चाहते हो वो तुम्हें नहीं मिलता, क्योंकि तुम मांगते नहीं। तुम मांगते हो और नहीं पाते, क्योंकि तुम गलत इरादों से मांगते हो ताकि तुम उसे अपनी भ्रष्ट अभिलाषाओं पर उड़ा दो। याकूब अध्याय चार पद्य एक से थ्री। हे प्रियो, मैं तुमसे विनती करता हूँ कि तुम परदेशी और निर्वासित होकर शरीर की अभिलाषाओं, पुरानी मानवता की प्रकृति से दूर रहो, जो तुम्हारी आत्मा के विरुद्ध युद्ध करती है। पहला पतरस अध्याय दो पद्य ग्यारह। पौलुस ने कहा कि हमें पुरानी मनुष्यत्व की भ्रष्ट अभिलाषाओं को पूरी तरह त्याग देना चाहिए और उनसे दूर हो जाना चाहिए। भ्रष्ट इच्छाओं ने आदम से पैदा हुई मानवता की प्रकृति को भ्रष्ट कर दिया है।
अब हमारा स्वभाव बन गया है कि।
ईश्वर पर भरोसा न करें। ईश्वर के अधिकार को अस्वीकार करें। ईश्वर के प्रति समर्पण के जीवन को अस्वीकार करें। ईश्वर के प्रावधान को अस्वीकार करें और अनुभूति, विवेक और समझ के लिए खुद पर निर्भर रहें। मार्गदर्शन, आध्यात्मिक विकास, परिपक्वता और पूर्णता से ज़्यादा आराम और सहजता की इच्छा करें। परिणामस्वरूप, हम आध्यात्मिक और भौतिक चीज़ों को उस तरह से नहीं समझ पाते जैसा हमें चाहिए। कोई भी इच्छा जो हमारे स्वभाव को इस तरह से बदल दे, भ्रष्ट है। अगर हम भ्रष्ट इच्छाओं की जाँच करें तो हम देखेंगे कि उन सभी में एक सामान्य तत्व है, मैं क्या चाहता हूँ? मैं क्या पाना चाहता हूँ? मैं क्या करना चाहता हूँ? मैं क्या उपभोग करना चाहता हूँ? मैं क्या बनना चाहता हूँ? मैं दूसरों को क्या सोचना चाहता हूँ? मैं अपना जीवन खुद को खुश करने के लिए जीना चाहता हूँ, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए अपने कदमों को निर्देशित और व्यवस्थित करना चाहता हूँ। मैं अपना जीवन अपनी समझ के अनुसार जीना चाहता हूँ। मैं अपने लिए यह निर्धारित करना चाहता हूँ कि क्या वास्तविक सत्य अच्छा है और क्या इच्छा करनी है और क्या विश्वास करना है। हम भ्रष्ट आध्यात्मिक प्रकृति की भ्रष्ट इच्छाओं और विश्वासों को मिटा देते हैं, उन इच्छाओं और विश्वासों को उखाड़कर समुद्र में लगाने की आज्ञा देकर और यीशु की शिक्षा पर विश्वास करके कि वे हमारी आज्ञा मानेंगे। यदि आपको सरसों के दाने की तरह विश्वास है तो आप इस अंजीर के पेड़ को आदेश दे सकते हैं, समुद्र में उखाड़ दिया और लगाया जाए और यह आपकी बात मानेगा। लूका अध्याय सत्रह पद्य छह। भ्रष्ट इच्छाओं और विश्वासों, प्रभु यीशु के नाम पर मैं तुम्हें आदेश देता हूँ कि तुम उखाड़कर समुद्र में रोप दिए जाओ।
जो लोग मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को उसकी वासनाओं और इच्छाओं सहित क्रूस पर चढ़ा दिया है। गलतियों अध्याय पाँच पद्य चौबीस। जब हम भ्रष्ट इच्छाओं और विश्वासों को हटा देते हैं तो हम पुरानी मानवता की प्रकृति के एक हिस्से से बच जाते हैं। हमें अभी भी सुखी कोस हमारी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और क्षमताओं द्वारा निर्देशित और शासित होने से बचना चाहिए और इसके बजाय नुमटिकॉस पवित्र आत्मा द्वारा निर्देशित और शासित होना चाहिए। हमें जीवन के सुखी कोस तरीके से मरना चाहिए और पुरानी मानवता के विनाश से बचने और अनंत जीवन में प्रवेश करने के लिए एक नया तरीका जीना चाहिए। अध्याय सात जीवन की वाचा दर्ज करें। इफिसियों और पहला यूहन्ना हमें बताते हैं कि दुष्ट आध्यात्मिक शक्तियाँ हमारे विरुद्ध युद्ध करती हैं। इफिसियों अध्याय छह पद्य बारह और पहला यूहन्ना अध्याय चार पद्य एक से थ्री। शैतान हमें और हमारे आसपास के लोगों को नुकसान पहुँचाने के लिए हमारे भीतर पुरानी मानवता की प्रकृति का शोषण करता है। वो हमें धोखा देने और हमें मौत के रास्ते पर ले जाने के लिए आध्यात्मिक चीज़ों को समझने समझने और समझने की हमारी अक्षमता का उपयोग करता है। शैतान हमें विभाजित करने के लिए हमारी आत्मनिर्भरता और अविश्वास का उपयोग करता है। वो हमें हराने और पीड़ित करने के लिए हमारी शक्ति और अधिकार की कमी का उपयोग करता है। शैतान पर विजय पाने के लिए हमें किसी ऐसे व्यक्ति के साथ वाचा बांधनी चाहिए जो हमें सच्चाई और जीवन के मार्ग पर ईमानदारी से मार्गदर्शन करे और जिसके पास शैतान पर शक्ति और अधिकार हो। परमेश्वर हमें ऐसी ही वाचा प्रदान करता है। परमेश्वर हमें आध्यात्मिक चीजों सहित सभी सत्य में मार्गदर्शन करने का वादा करता है। वो हमें जीवन के मार्ग पर मार्गदर्शन करने और हमारे स्वभाव को ऐसे स्वभाव में बदलने का वादा करता है जिसका शैतान शोषण नहीं कर सकता। मैं उस समय के बाद इसराइल के लोगों के साथ यह वाचा स्थापित करूँगा, यहोवा की घोषणा है। मैं अपने नियमों को उनके मन में डालूँगा और उन्हें उनके हृदय पर लिखूँगा। मैं उनका परमेश्वर होऊँगा और वे मेरे लोग होंगे। वे अब अपने पड़ोसी को नहीं सिखाएँगे और न ही एक दूसरे से कहेंगे, प्रभु को जानो, क्योंकि वे सब मुझे जानेंगे, छोटे से लेकर बड़े तक। क्योंकि मैं उनकी दुष्टता को क्षमा करूँगा और उनके पापों को फिर स्मरण न रखूँगा। इब्रानियों अध्याय आठ पद्य आठ से बारह और यिर्मयाह अध्याय इकतीस पद्य इकतीस से चौंतीस। मैं उन्हें एक मन दूँगा। मैं उनके भीतर एक नई आत्मा डालूँगा। मैं उनके शरीर से पत्थर के हृदय निकाल दूँगा और उन्हें मांस के हृदय दूँगा ताकि वे मेरे नियमों के अनुसार जिएँ, मेरे नियमों का पालन करें और उनके अनुसार कार्य करें। तब वे मेरे लोग होंगे और मैं उनका परमेश्वर होऊँगा। यहेजकेल अध्याय ग्यारह पद्य उन्नीस और बीस।
मैं तुम्हें एक नया हृदय दूँगा और एक नई आत्मा तुम्हारे भीतर डालूँगा। मैं तुम्हारे शरीर से पत्थर का हृदय निकाल दूँगा और तुम्हें मांस का हृदय दूँगा। मैं अपनी आत्मा तुम्हारे भीतर डालूँगा और तुम्हें मेरी विधियों पर चलने और मेरे नियमों को मानने के लिए प्रेरित करूँगा। यहेजकेल अध्याय 36 पद्य 26 और 27। यीशु ने परमेश्वर क्या करेगा, इसके बारे में कुछ विवरण जोड़े। मैं पिता से विनती करूँगा और वो तुम्हें एक और परामर्शदाता देगा जो सदा तुम्हारे साथ रहेगा। वो सत्य का आत्मा है। जब सत्य का आत्मा आएगा तो वो तुम्हें सारे सत्य का मार्ग बताएगा। यूहन्ना अध्याय चौदह पद्य सोलह, अध्याय सोलह पद्य तेरह। नई वाचा में परमेश्वर ने हमसे कई वादे किए। हमें परमेश्वर की वाचा में प्रवेश करने के लिए उसके साथ साथ वादे करने चाहिए। हमें पत्थर के दिल को हटाने और जो वो हमें देता है उसे प्राप्त करने का वादा करना चाहिए। उसके शब्द एक नया दिल, एक नई आत्मा और उसकी आत्मा। हमें वो सब करने का वादा करना चाहिए जो परमेश्वर हमें करने के लिए कहता है और जिसे वो स्वीकार करता है। हमें वो भी नहीं करने का वादा करना चाहिए जो वो हमें न करने के लिए कहता है या जिसे वो अस्वीकार करता है। अंततः हम ये सभी वादे करते हैं यदि हम पवित्र आत्मा द्वारा निर्देशित और शासित होने का वादा करते हैं जो हम हैं, चाहते हैं, विश्वास करते हैं, सोचते हैं, कहते हैं और करते हैं। यदि हम पवित्र आत्मा द्वारा निर्देशित और शासित होते हैं तो वो हमें अन्य प्रतिज्ञाओं के परिणामों को पूरा करने के लिए मार्गदर्शन करेगा।
अध्याय आठ आध्यात्मिक बातों को पहचानना।
जब हम पवित्र आत्मा द्वारा निर्देशित जीवन जीने का प्रयास करते हैं तो हमें एक महत्वपूर्ण चुनौती का सामना करना पड़ता है। आध्यात्मिक बातें हमें मूर्खतापूर्ण लगती हैं। प्राकृतिक व्यक्ति सुकीकोस परमेश्वर की आत्मा की बातों को स्वीकार नहीं करता, क्योंकि वे उसके लिए मूर्खता हैं और वो उन्हें समझने में सक्षम नहीं है क्योंकि उसे आध्यात्मिक रूप से नुमेटिकॉस उन्हें समझना चाहिए। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय दो पद्य चौदह। पवित्र आत्मा आध्यात्मिक बातों को आध्यात्मिक बातों को पहचानना है, और अगर हम परमेश्वर से उसे हमारा मार्गदर्शन करने के लिए भेजने के लिए कहें तो पवित्र आत्मा हमें आध्यात्मिक बातें बताएगा और हमें दिखाएगा कि हमें क्या करना चाहिए। हमें ये पता लगाना चाहिए कि हमें मार्गदर्शन करने वाले पवित्र आत्मा को कैसे पहचाना जाए। बाइबल हमें कुछ बातें बताती है जो हमारी मदद करती हैं। पहला यूहन्ना अध्याय चार पद्य एक से तीन बताता है कि आत्माएँ हमसे बात करती हैं और हम उन्हें सुन सकते हैं और जो वे कहती हैं उसे सचेत रूप से स्वीकार या अस्वीकार कर सकते हैं। हम आत्माओं से सवाल पूछकर उनका परीक्षण कर सकते हैं। वे हमें उत्तर दे सकते हैं और हम उनका उत्तर सुन सकते हैं। आत्माओं को सुनना एक बाहरी संवाद के रूप में हो सकता है जिसे हम अपने कानों से सुनते हैं, लेकिन अधिकांश आंतरिक संवाद के रूप में होते हैं जिसे हम अपने विचारों में सुनते हैं।
हर आत्मा पर विश्वास न करें, बल्कि आत्माओं को परखें कि वे परमेश्वर की ओर से हैं या नहीं, क्योंकि बहुत से झूठे भविष्यद्वक्ता संसार में निकल गए हैं। तुम परमेश्वर की आत्मा को इस प्रकार पहचानते हो, हर आत्मा जो ये स्वीकार करती है कि यीशु मसीह देह में आया है, परमेश्वर की ओर से है। हर आत्मा जो ये स्वीकार नहीं करती कि यीशु देह में आया है, परमेश्वर की ओर से नहीं है। पहला यूहन्ना अध्याय चार पद्य एक से थ्री। पहला यूहन्ना अध्याय चार पद्य एक से तीन एक और समस्या को भी प्रकट करता है। कुछ आत्माएँ हमें धोखा देने और गुमराह करने की कोशिश करती हैं और अन्य सच्चाई को उजागर करने और हमें ये दिखाने की कोशिश करती हैं कि हमें क्या करना चाहिए। हमें आत्माओं की परीक्षा करनी चाहिए ताकि हम उनसे बात करने वाली आत्मा की प्रकृति को समझ सकें। हम आत्मा को ये स्वीकार करने के लिए कहकर परखते हैं कि यीशु प्रभु है और यीशु मसीह देह में आया है। परमेश्वर की ओर से एक आत्मा सकारात्मक आनंदित तरीके से यीशु प्रभु है और यीशु मसीह देह में आया है को स्वीकार करेगी। एक आत्मा जो परमेश्वर की ओर से नहीं है वो ऐसा नहीं करेगी। पहला यूहन्ना अध्याय चार पद्य एक से तीन, प्रथम कुरिन्थियों अध्याय बारह पद्य थ्री। हमें आत्मा की जाँच भी शास्त्र से तुलना करके करनी चाहिए। परमेश्वर की आत्मा का वचन बाइबल से मेल खाएगा। तुम्हारा वचन सत्य है। यूहन्ना अध्याय सत्रह पद्य सत्रह। उन्होंने बेरिया के यहूदियों ने वचन पौलुस और सीलास द्वारा प्रचारित को पूरी उत्सुकता से ग्रहण किया और प्रतिदिन शास्त्रों की जाँच करते रहे कि क्या ये बातें यूँ ही हैं। प्रेरितों अध्याय सत्रह पद्य ग्यारह। सारा शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है और शिक्षा और अनदेखी वस्तुओं के प्रमाण, एलिग्मो और सुधार और धार्मिकता की शिक्षा के लिए लाभदायक है। दूसरा तीमुथियुस अध्याय तीन पद्य सोलह। एलिग्मो रोष के प्रति दृढ़ विश्वास के लिए है या जिसके द्वारा अदृश्य चीजें सिद्ध होती हैं और हम उनकी वास्तविकता के बारे में आश्वस्त होते हैं। यह इब्रानियों अध्याय ग्यारह पद्य एक में दिखाई न देने वाली चीजों का एलिग्मो है। हमें अपने हृदय में परमेश्वर के वचन को विकसित करना चाहिए ताकि हम पहचान सकें कि आत्मा जो कहती है वो बाइबल से मेल खाती है और कब नहीं। परमेश्वर के वचन हमें पवित्र आत्मा द्वारा मार्गदर्शन सुनने की क्षमता भी प्रदान करते हैं। बोने वाले के दृष्टांत में यीशु हमें बताता है कि जब हम अपने दिलों में परमेश्वर के वचन बोते हैं तो वे फल पैदा करते हैं। श्रवण उस फल का हिस्सा है। विश्वास सुनने से आता है और सुनना मसीह के वचन से होता है। रोमियो अध्याय दस पद्य सत्रह। नीतिवचन में कहा गया है कि नीतिवचन में परमेश्वर के वचन सुनने की क्षमता उत्पन्न करते हैं। बाइबल के बाकी हिस्सों में परमेश्वर के वचन भी सुनने की क्षमता उत्पन्न करते हैं।
ये दाऊद के बेटे सुलेमान की नीतिवचन है। एक बुद्धिमान व्यक्ति सुनेगा और अधिक सीखेगा। नीतिवचन अध्याय एक पद्य एक और पाँच। हम अपने दिलों में परमेश्वर के वचनों को विकसित करते हैं और परमेश्वर से लगातार पवित्र आत्मा भेजने के लिए कहते हैं ताकि वो हमें परमेश्वर के वचनों की सच्चाई में मार्गदर्शन करे और यह पता लगाए कि परमेश्वर जो कहता है उसे कैसे करना चाहिए। हम बाइबल पढ़ते हैं और ध्यान से सुनते हैं कि परमेश्वर के वचन क्या कहते हैं। हम अपनी समझ की परवाह किए बिना उन्हें स्वीकार करते हैं और क्लेश, उत्पीड़न, समस्याओं, सुख, धन या अन्य चीजों की इच्छाओं के कारण उन शब्दों से दूर नहीं होते हैं। मत्ती अध्याय तेरह पद्य अठारह से तेईस, मरकुस अध्याय चार पद्य चौदह से बीस और लूका अध्याय आठ पद्य ग्यारह से पंद्रह। हम ये देखने के लिए और अधिक जानकारी भी चाहते हैं कि बाइबल क्या कहती है। बाइबल के विभिन्न संस्करण, शब्दकोश, टिप्पणियां और अनुवादक की पुस्तिकाएं मूल्यवान सूचना स्रोत हैं। हमें उसी तरह खोजना चाहिए जैसे हम मूल्यवान खजाने की तलाश करते हैं। यदि तुम मेरे वचनों को स्वीकार करो और मेरी आज्ञाओं को अपने भीतर छिपाओ, यदि तुम बुद्धि की ओर कान लगाओ और अपने हृदय को समझ की ओर लगाओ, यदि तुम अंतर्दृष्टि के लिए पुकारो और समझ के लिए अपनी आवाज उठाओ, यदि तुम इसे चांदी की तरह खोजो और छिपे हुए खजाने की तरह खोजो, तो तुम प्रभु के भय को समझोगे और परमेश्वर के ज्ञान को पाओगे। तब तुम धार्मिकता, न्याय और समानता को समझोगे, हर अच्छे मार्ग को। नीतिवचन अध्याय दो पद्य एक से पांच और नौ। हमारे दिलों में परमेश्वर के वचनों को बोने में उन्हें करके उनका अन्वेषण करना शामिल है। बाइबल में ऐसे कई उदाहरण हैं जहां लोगों ने परमेश्वर द्वारा बताए गए काम करके अन्वेषण किया। नूह ने जहाज बनाकर अन्वेषण किया। अब्राहम ने अपने परिवार को छोड़कर और परमेश्वर द्वारा बताए गए स्थान पर जाकर अन्वेषण किया। मार्क अध्याय दस में अमीर युवक ने अन्वेषण नहीं किया जब यीशु ने उसे जो कुछ भी उसके पास था उसे बेचने, गरीबों को देने और उसका अनुसरण करने के लिए कहा। उसने अपने स्वभाव में वो जोड़ने का अवसर खो दिया जिसकी उसे कमी थी। हम परमेश्वर के कवच पहनकर, आत्माओं को परखकर, अपनी समझ पर भरोसा न करके आदि आदि खोज करते हैं। जब हम खोज करते हैं तो परमेश्वर हमें देखने और सुनने के लिए और अधिक देता है। वो हमें और अधिक बोध देता है। मत्ती अध्याय तेरह पद्य दस से बारह और सोलह, मरकुस अध्याय चार पद्य दस से बारह और इक्कीस से पच्चीस और लूका अध्याय आठ पद्य नौ, दस और सोलह से अठारह। हम आज्ञाओं का पालन करने के लिए बाइबल में देखकर भी खोज कर सकते हैं। परमेश्वर की आज्ञाएं दरवाजों या द्वारों की तरह हैं। अगर हम उन्हें पालें और परमेश्वर की आज्ञाओं को मानकर खोज करें तो हम आध्यात्मिक चीजों को समझने में बढ़ते हैं, अपने अस्तित्व में परमेश्वर के आध्यात्मिक गुणों को जोड़ते हैं और पवित्र आत्मा द्वारा शासित और निर्देशित जीवन में बदल जाते हैं।
अध्याय नौ आध्यात्मिक फल पैदा करना।
परमेश्वर हमें अपने स्वभाव, पवित्र में भागीदार बनने और अपने स्वभाव के अनुसार फल पैदा करने के लिए बुलाता है। बीज कानून के अनुसार, किसी वस्तु में उस बीज की प्रकृति होती है जिसने उसे उत्पन्न किया था, और वो उस बीज का उत्पादन करेगी जिसकी प्रकृति है। अगर हम किसी चीज़ की प्रकृति को बदलना चाहते हैं तो हमें उस बीज की प्रकृति को बदलना होगा जिसने उसे पैदा किया था। यदि हम उसी बीज को बोते रहें तो हम उसके स्वभाव का फल काटते रहेंगे। हम अपने स्वभाव को पैदा करने वाले बीज के स्वभाव के अनुसार आध्यात्मिक फल पैदा करेंगे। परमेश्वर का वचन शुद्ध, धार्मिक, पवित्र, अच्छा, अविनाशी और अनंत जीवन के साथ जीवित बीज है। नीतिवचन अध्याय तीस पद्य पाँच, रोमियो अध्याय सात पद्य बारह, इब्रानियों अध्याय चार पद्य बारह और पहला पतरस अध्याय एक पद्य तेईस। अगर हम अपने दिलों में परमेश्वर के वचन को विकसित करते हैं तो ये हमारे अंदर अपने स्वभाव के अनुसार पैदा होगा और हम इसके स्वभाव के अनुसार फल पैदा करेंगे। हमें परमेश्वर के वचन को इतना बोना चाहिए कि शैतान के प्रयासों पर विजय प्राप्त हो जाए, अन्यथा ये हमारे स्वभाव को नहीं बदलेगा और हमारे द्वारा फल उत्पन्न नहीं करेगा। जितना अधिक हम शैतान के प्रयासों से आगे निकलेंगे, उतना ही हमारा स्वभाव बदलेगा और हम उतना ही अधिक फल उत्पन्न करेंगे। हमें इस संसार की चिंताओं, सुख सुविधाओं और अन्य चीजों की इच्छाओं से दूर हो जाना चाहिए और उन्हें अस्वीकार करना चाहिए तथा उन अन्य चीजों पर भरोसा करना चाहिए जिनका उपयोग शैतान परमेश्वर के वचनों को निष्फल बनाने के लिए करता है। यीशु ने कहा कि यदि हम ये कार्य करेंगे तो परमेश्वर के वचन हम में फल उत्पन्न करेंगे। चूँकि परमेश्वर के वचन बीज हैं और बीज नियम का पालन करते हैं, इसलिए वे जो फल उत्पन्न करते हैं उसमें परमेश्वर का स्वभाव होता है। हम परमेश्वर के स्वभाव में भाग लेते हैं और उसके वचनों द्वारा हमारे हृदय में उत्पन्न फल के माध्यम से आध्यात्मिक फल उत्पन्न करते हैं। पगडंडी पर गिरा बीज उन लोगों को दर्शाता है जो राज्य के बारे में संदेश सुनते हैं और इसे नहीं समझते हैं। जब ऐसा होता है तो दुष्ट आता है और बोने वाले द्वारा उनके हृदय में बोए गए बीज को छीन लेता है। पथरीली भूमि पर पड़ा बीज उन लोगों को दर्शाता है जो संदेश सुनते हैं और खुशी के साथ तुरंत इसे ग्रहण करते हैं। चूँकि उनकी जड़ें गहरी नहीं होती हैं, इसलिए वे लंबे समय तक नहीं टिकते हैं। जब वे वचन पर विश्वास करने के कारण समस्याओं का सामना करते हैं या सताव सहते हैं तो वे भटक जाते हैं। कांटों के बीच गिरने वाला बीज उन लोगों का प्रतिनिधित्व करता है जो शब्द सुनते हैं, लेकिन इस जीवन की चिंताएँ और सुख अन्य चीजों के लिए इच्छाएँ और धन में विश्वास प्रवेश करता है और शब्द को दबा देता है ताकि यह कोई फल न पैदा करे। अच्छी भूमि पर गिरा बीज उन लोगों को दर्शाता है जो वचन को सुनते और समझते हैं और तीस, साठ या यहाँ तक कि सौ गुना अधिक फसल पैदा करने के लिए दृढ़ रहते हैं। मत्ती अध्याय तेरह पद्य उन्नीस से तेईस, मरकुस अध्याय चार पद्य चौदह से बीस और लूका अध्याय आठ पद्य बाईस से पच्चीस।
जब हम परमेश्वर के वचनों को बोते हैं तो हमें उसकी आत्मा का भी अनुसरण करना चाहिए। पवित्र आत्मा हमें छांटने और शुद्ध करने के लिए मार्गदर्शन करता है ताकि परमेश्वर के वचन अधिक फल उत्पन्न करें। यूहन्ना अध्याय पंद्रह पद्य दो। वो हमसे पुराने स्वभाव के खरपतवारों को दूर करता है ताकि परमेश्वर का वचन परमेश्वर के स्वभाव के आत्मिक गुणों को हमारे अंदर जोड़ सके। इस प्रक्रिया के द्वारा पवित्र आत्मा हमें हाथों के बिना किए गए खतने से खतना करता है। कुलुसियों अध्याय दो पद्य ग्यारह हमें मसीह में बपतिस्मा देता है। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय बारह पद्य तेरह और परमेश्वर के वचन हमारे भीतर मसीह का निर्माण करते हैं। गलतियों अध्याय चार पद्य उन्नीस। हम पुराने मानव स्वभाव द्वारा सशक्त और नियंत्रित होना बंद कर देते हैं और इसके बजाय हम में मसीह द्वारा सशक्त और नियंत्रित होते हैं। हम जीते हैं, लेकिन हम अपने भीतर मसीह द्वारा सशक्त और नियंत्रित होते हैं। गलतियों अध्याय दो पद्य बीस। हम परमेश्वर के वचन और आत्मा से पैदा हुए हैं। हम पुरानी मानवता की प्रकृति के भ्रष्ट फल का उत्पादन करना बंद कर देते हैं और वचन और आत्मा के आध्यात्मिक गुणों के अनुसार फल का उत्पादन करते हैं। अधिक जानकारी के लिए मेरी पुस्तक, आध्यात्मिक विकास देखें कि कैसे वचन और पवित्र आत्मा हमारे अंदर आध्यात्मिक गुण जोड़ने के लिए काम करते हैं।
अध्याय दस हमारे फल से जाना जाता है।
बीज नियम से हम किसी चीज़ की प्रकृति को तब जानते हैं जब हम उसके द्वारा उत्पन्न होने वाले फल की प्रकृति को देखते हैं। पौलुस ने कुरिन्थियों को लिखे अपने पहले पत्र में इस सिद्धांत को लागू किया। चूँकि तुम्हारे बीच ईर्ष्या और झगड़ा है तो क्या तुम पुराने मनुष्यत्व, शारीरिक के लोग नहीं हो और अविश्वासियों की तरह नहीं जी रहे हो? प्रथम कुरिन्थियों अध्याय तीन पद्य थ्री। पौलुस ने कहा कि झगड़ा और ईर्ष्या लोगों के अपनी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और क्षमताओं द्वारा निर्देशित और शासित होने का प्रमाण थे। बाइबल में और भी सबूत दिए गए हैं। पुरानी मानवता के लोगों की मूल विशेषता यह है कि वे ईश्वर पर भरोसा करने के बजाय अपनी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और क्षमताओं पर भरोसा करते हैं और उनका मार्गदर्शन और शासन करते हैं। यह विश्वास कि ये चीजें पर्याप्त हैं और हमें ईश्वर की मदद की जरूरत नहीं है, अभिमान है। हमारे पास इन और अन्य चीजों के होने और प्राप्त होने पर भरोसा करना जो हमें अपने जीवन का मार्गदर्शन और शासन करने के लिए सशक्त बनाती हैं, धन पर भरोसा है। हम धन पर भरोसे को भौतिक संसाधनों पर निर्भरता के रूप में सोचते हैं, लेकिन यह उससे कहीं ज्यादा है। इसमें समझ, योग्यता, अनुभव, प्रतिष्ठा, मान्यता, प्रभाव, शक्ति और अधिकार के स्वामित्व और प्राप्ति में विश्वास शामिल है। धन पर भरोसा लाभ के लालच और हानि के डर को जन्म देता है। ये पुरानी मानवता के अधिकांश कार्यों को जन्म देता है। संघर्ष, ईर्ष्या, जलन, प्रतिद्वंद्विता, विभाजन, मूर्ति पूजा और जादू टोना, ड्रग्स या बुरी आत्माओं की सहायता या नियंत्रण से प्राप्त शक्ति का उपयोग। पुरानी मानवता की एक और विशेषता है अपनी शारीरिक इंद्रियों के माध्यम से अनुभव, विवेक और समझ हासिल करने की कोशिश करना, जो कामुक सुख, नशे, अतिभोग और यौन अनैतिकता में अत्यधिक लिप्तता में योगदान देता है।
पुरानी मानवता के लोग आध्यात्मिक और भौतिक चीज़ों को समझने की अपनी क्षमता में सीमित हैं। वे अपनी भावनाओं और इच्छाओं का उपयोग यह निर्धारित करने के लिए करते हैं कि क्या अच्छा है और क्या नहीं। अगर उन्हें किसी स्थिति के बारे में अच्छा लगता है तो वे इसे अच्छा मानते हैं। अगर उन्हें इसके बारे में बुरा लगता है तो वे इसे बुरा मानते हैं। अगर उन्हें लगता है कि कोई परिस्थिति उनकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए काम करेगी तो वे इसे अच्छा मानते हैं और अगर यह उनकी इच्छाओं की संतुष्टि में बाधा डालती है या उन्हें रोकती है तो वे इसे बुरा मानते हैं। पुरानी मानवता अपनी शारीरिक इंद्रियों का उपयोग उसी तरह से समझने के लिए करती है। वे उन चीज़ों को अच्छा मानते हैं जो दिखने में, सुनने में, स्वाद में, गंध में और अच्छी लगती हैं और जो चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं उन्हें बुरा मानते हैं। अंत में पुरानी मानवता आध्यात्मिक तरीकों के बजाय भौतिक तरीकों से काम करती है। वे आध्यात्मिक शक्ति और अधिकार के बजाय शारीरिक शक्ति और अधिकार का उपयोग करते हैं। वे आध्यात्मिक शक्तियों के बजाय अन्य लोगों के खिलाफ कुश्ती लड़ते हैं। ईश्वर से पैदा हुए लोग नई मानवता सक्रिय रूप से जीवन से संबंधित सभी के लिए ईश्वर पर निर्भर हैं। वे अपनी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और क्षमताओं पर भरोसा करने के बजाय उन्हें मार्गदर्शन, शासन और सशक्त बनाने के लिए भगवान पर भरोसा करते हैं। यह विश्वास कि ये चीज़ें पर्याप्त अच्छी नहीं हैं और हमें भगवान की मदद की आवश्यकता है, विनम्रता है। नई मानवता ईश्वर की भलाई, विश्वासयोग्यता, धार्मिकता, अविनाशीता, प्रेम, बुद्धि, ज्ञान, समझ, क्षमताओं, शक्ति और अधिकार के कारण मार्गदर्शन और शासन करने के लिए ईश्वर पर भरोसा करती है। वे आध्यात्मिक चीज़ों को समझने के लिए उन्हें बोध देने और आध्यात्मिक तरीकों से काम करने के लिए उन्हें सशक्त बनाने और निर्देश देने के लिए परमेश्वर पर भरोसा करते हैं। वे आध्यात्मिक शत्रुओं और अनंत जीवन पर विजय पाने के लिए शक्ति और अधिकार के लिए परमेश्वर पर भरोसा करते हैं। परमेश्वर से जन्मे लोग परमेश्वर द्वारा निर्देशित और शासित होने के लिए एक महत्वपूर्ण काम करने के लिए आवश्यक आध्यात्मिक विशेषताओं को प्राप्त करना चाहते हैं। परमेश्वर को सुनना, विचार करना और उसका अनुसरण करना। वे विश्वास करने, दृढ़ रहने, आध्यात्मिक कार्य करने, आध्यात्मिक शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने और शक्ति, अधिकार और अनंत जीवन प्राप्त करने के लिए वफादार गिने जाने के लिए समान गुणों की तलाश करते हैं। परमेश्वर से पैदा हुए लोग इन गुणों को अपने हृदय में बोए गए परमेश्वर के वचन की प्रचुरता से जोड़ते हैं, जो बीज कानून के अनुसार परमेश्वर के स्वभाव के साथ फल पैदा करता है। वे अन्य चीज़ों के बजाय सक्रिय रूप से दृढ़ता, खोज और परमेश्वर के निर्देशों का पालन करके परमेश्वर के वचन के फल को परिपक्वता तक लाते हैं। अध्याय 11 आवश्यक शक्ति, धन और जीवन। धन के लिए नए नियम का शब्द है। मैमिनस। यह उस खजाने के लिए एक शब्द है जिस पर लोग भरोसा करते हैं। पुरानी मानवता के लोग उनकी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और उन्हें मार्गदर्शन करने और शासन करने की क्षमताओं पर भरोसा करते हैं। ये चीज़ें उनकी संपत्ति हैं। नई मानवता के लोग परमेश्वर पर भरोसा करते हैं कि वे उनका मार्गदर्शन और शासन करें और ईश्वर को सुनने, समझने और उसका अनुसरण करने के लिए आवश्यक आध्यात्मिक गुणों को उत्पन्न करने के लिए ईश्वर के वचन और आत्मा पर भरोसा करते हैं।
आवश्यक धन तब है जब परमेश्वर हमें मार्गदर्शन देने के लिए पवित्र आत्मा को भेजता है। परमेश्वर का वचन हमारे अंदर परमेश्वर के स्वभाव के आत्मिक गुणों को उत्पन्न करता है और पवित्र आत्मा उन गुणों को परिपक्वता तक ले आता है। पवित्र आत्मा का मार्गदर्शन बुद्धि, विश्वास, गुण, ज्ञान, दृढ़ता और प्रेम महान धन है। जिस व्यक्ति के पास ये है और जो इन पर भरोसा करता है वो उन लोगों की तुलना में बहुत अधिक समृद्ध है जिनके पास ये नहीं है। ईश्वर का वचन और इससे उत्पन्न आध्यात्मिक गुण भी आवश्यक शक्ति हैं। वे जीवन और ईश्वरीयता की शक्ति हैं। दृढ़ता ईश्वर की शक्ति है जो हमें निरुत्साहित, विरोध, हानि, पिछली असफलता, समझ की कमी या स्पष्ट लाभ की कमी की परवाह किए बिना संरेखित रहने और आगे बढ़ने में सक्षम बनाती है। विश्वास भी एक शक्ति है। इसी तरह सद्गुण, भलाई, प्रेम और अन्य आध्यात्मिक गुण भी हैं जिन्हें बाइबल हमें खोजने के लिए कहती है। दूसरा पतरस अध्याय एक पद्य तीन से ग्यारह। अनंत जीवन परम धन है। ये परम जीवन है। हमारे हृदय में विकसित परमेश्वर का वचन अनंत जीवन उत्पन्न करता है। पवित्र आत्मा हमारा मार्गदर्शन करता है, हमें परिष्कृत करता है और परमेश्वर के वचन द्वारा प्रदान किए गए अनंत जीवन को हमारे भीतर परिपक्वता और पूर्णता तक लाता है। अध्याय बारह जीवन का पथ। आदम में सभी मरते हैं। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य बाईस। आदम के वंशज के रूप में हम मानवता के शरीर के सदस्य हैं जो मृत्यु की ओर ले जाने वाले मार्ग पर चलते हैं। बीज नियम के अनुसार हम आदम की भ्रष्ट इच्छाओं के साथ प्रकृति को विरासत में लेते हैं जो पाप और मृत्यु उत्पन्न करती हैं। आदम की तरह हम अपनी भावनाओं, विश्वासों, इंद्रियों, समझ और मार्गदर्शन करने, शासन करने और हमें सशक्त बनाने की क्षमताओं पर भरोसा करते हैं। इन चीजों पर भरोसा करके और उन्हें पाने की कोशिश करके हम भ्रष्ट प्रकृति बोते हैं और मृत्यु काटते हैं। मृत्यु के मार्ग से बचने के लिए हमें अपने द्वारा बोए गए बीज को हटाना चाहिए और अधिक बोना बंद करना चाहिए और एक अलग प्रकृति के बीज बोना चाहिए। मसीह में सभी को जीवित किया जाएगा। प्रथम कुरिन्थियों अध्याय पंद्रह पद्य बाईस। परमेश्वर का बीज उसका वचन परमेश्वर की प्रकृति वाले वंशजों को उत्पन्न करता है, शाश्वत, अविनाशी, धर्मी, पवित्र और अच्छा। जब हम अपने दिलों को परमेश्वर के वचन से भरते हैं और हमें मार्गदर्शन, शासन और शक्ति देने के लिए उस पर और पवित्र आत्मा पर भरोसा करते हैं, तो ये हमारे अंदर परमेश्वर की प्रकृति का निर्माण करेगा। हम परमेश्वर के वचन और आत्मा से जन्म लेंगे और जीवन के कठिन मार्ग पर चलने और संकीर्ण द्वार में प्रवेश करने के लिए आवश्यक आध्यात्मिक गुण रखेंगे। यीशु ने नीकुदेमुस को उत्तर दिया, जब तक कोई व्यक्ति ऊपर से, आत्मा से जन्म न ले, तब तक वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। यूहन्ना अध्याय तीन पद्य पांच से आठ। तुम फिर से ऊपर से जन्मे हो, नाशवान बीज से नहीं, बल्कि अविनाशी परमेश्वर के वचन के द्वारा जो जीवित और सनातन है। पहला पतरस अध्याय एक पद्य तेईस।
परमेश्वर की सामर्थ्य ने हमें जीवन और भक्ति के लिए जो कुछ चाहिए, वो सब दिया है, क्योंकि हम उसे जानते हैं, जिसने हमें अपनी महिमा और भलाई के लिए बुलाया है। इनके द्वारा उसने हमें बहुमूल्य और अति उत्तम प्रतिज्ञाएँ दी हैं, ताकि इनके द्वारा तुम परमेश्वर के स्वभाव में सहभागी हो सको और उस भ्रष्टता से बच सको, जो बुरी अभिलाषाओं ने संसार में फैलाई है। इसी कारण से अपने विश्वास को भलाई से, भलाई को ज्ञान से, ज्ञान को संयम से, संयम को धीरज से, धीरज को भक्ति से, भक्ति को भाईचारे की प्रीति से, और भाईचारे की प्रीति को प्रेम से परिपूर्ण करने का भरसक प्रयत्न करो। क्योंकि यदि आपके पास ये गुण बहुतायत में हैं, तो वे आपको हमारे प्रभु यीशु के ज्ञान में बंजर और फलहीन होने से बचाते हैं। इसलिए भाइयों, अपनी कॉलिंग और चुनाव की पुष्टि करने के लिए सभी अधिक मेहनती बने, क्योंकि यदि आप इन गुणों का अभ्यास करते हैं तो आप कभी नहीं गिरेंगे। क्योंकि इसी रीति से हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनंत राज्य में तुम्हारे प्रवेश का बहुतायत से प्रबंध किया जाएगा। दूसरा पतरस अध्याय एक पद्य तीन से आठ, दस और ग्यारह। ये पुस्तक का अंत है।